Hello student of class third, अब आप अपने इंग्लिश लैंग्वेज का लेसन एट्टीन पढ़ने जा रहे हैं। ओके, लेसन एट्टीन है बच्चों आपका प्रीपोजिशन, यानी संबंध सूचक, यानी कि जो चीज़ों में जो संबंध बताए। ठीक है, तो देखिए प्रीपोजिशन क्या होता है, आपको हमने डेफिनेशन लिखवाई होगी। Preposition are words used before a noun और pronoun to show the relation with another noun या प्रोनाउन, यानी कि संबंध अव्यय वो होते हैं जो किसी वाक्य में नाउन या प्रोनाउन का दूसरे नाउन या प्रोनाउन से संबंध व्यक्त करते हैं। ठीक है बच्चों, देखिए look at the following, look at the following sentence carefully. In sentence जो हम आपको दिखा रहे हैं इसको सही से देखिए। पहला है I go to school at seven A M, यानी मैं सात बजे स्कूल जाता हूँ। जो एट है बच्चों आपका रेड जो दिख रहा है, at, in, on, near, under, ये सारे जो हैं ये प्रीपोजिशन होते हैं। दो नंबर वाला सेंटेंस देखिए, bananas are in the basket, यानी कि केले टोकरी में हैं। ठीक है, फिर तीसरा है a dog is on the table. ठीक है, तो बच्चों जो भी near, at, under, with, from, ये सारे सेंटेंस जितने हैं ये आपके प्रीपोजिशन हैं। ओके बच्चों, देखिए बच्चों ये आपका <clears throat> नोट्स है लेसन एटीन का। इसमें आपको प्रीपोजिशन में देखिए हमने वर्ड मीनिंग भी लिख दिया है, यानी कि आपको ये वर्ड मीनिंग भी अच्छे से याद करनी है तो आपको सही से बात समझ में आ जाएगी। ठीक है, बाकी क्वेश्चन दिया हुआ उसका आंसर लिखना है। टू और थ्री, थ्री में आपको सम एग्जाम्पल आप प्रीपोजिशन है, ये आपको अच्छे से याद करना है। ओके, अब बच्चों देखिए लेसन नाइनटीन भी हम आपको इसी में पढ़ाएंगे, छोटा सा है। कंजक्शन क्या है? Conjunction is a word use to join two words. ठीक है, यानी कि जो दो शब्दों या दो वाक्यों को जोड़ता है उसे हम कंजक्शन कहते हैं। जैसे दो मतलब वर्ड को जोड़ने के लिए क्या हम इस्तेमाल करते हैं, एंड, बट, then, if, ठीक है, ये सब चीज़ें। ठीक है, तो आपको देखना है कि look at the following picture carefully, यानी कि जो ये सेंटेंस है इसको आप सही से देखिए। ठीक है, Naresh and Ali are playing, Mohan is a good and intelligent, Mohan is a intelligent but Karim is not. ठीक है बच्चों, अब देखिए नीचे सम कंजक्शन, सम कंजक्शन दिए गए हैं, एंड माने और, फिर एक और भी होता है, इसका मतलब होता है अथवा या या, फिर है बट, फिर है that, then, सो, इसलिए, because, if, ये सब आपके कंजक्शन हैं। तो कंजक्शन आपका वो वर्ड होता है जो दो वर्डों को या दो सेंटेंसों को आपस में जोड़ता है। ओके, ये समझ में आया। अब आप इसके नोट्स देखेंगे।
देखिए लेसन 19 आपका कंजक्शन, और आपको इसमें भी हमने वर्ड मीनिंग लिख रखी है, ठीक है। जैसे आपको पता ही है कि सारे सब्जेक्ट का जो भी आपको नोट्स दिए जा रहे हैं वो नए टॉपिक के हिसाब से हैं, इसी तरीके से इसमें भी नया काम है, आपको वर्ड मीनिंग भी दी गई है, ठीक है। अब इसमें आपको कंजक्शन की डेफिनेशन याद करनी है, फिर आपको सम कंजक्शन वर्ड लिखने हैं, फिर सम एग्जाम्पल भी इसके कंजक्शन के याद करने हैं, ओके। अब देखिए बच्चों, आपको हमने पहले भी हाफ ईयरली में एक कॉम्प्रिहेंशन करवाया था, तो एनुअल में भी एक कॉम्प्रिहेंशन आपको दिया गया है, ठीक है। तो ये आपको पूरा पैराग्राफ पढ़ना है और नीचे दिए गए क्वेश्चन भी आपको आंसर लिखने हैं। तो देखिए पैराग्राफ हम पढ़ रहे हैं, आप साथ में जल्दी जल्दी पढ़िएगा। Once upon a time there was a man, he had a son. The son fell in bad company. His father advised him to leave that company, but his advice had no effect on him. He thought a plan. He asked his, uh, son to bring some apples from the market. The son brought some apples. His father put a bad apples in them. All the apples were rotten. Some days the son, uh, learned a lesson from it. He gave up bad company and became a good boy. Sorry, good boy, ठीक, गुड डे लिखा हुआ है ना, गलत। अब देखिए इसी पैराग्राफ से हम आपको क्वेश्चन पुट कर रहे हैं, ठीक है। हमने कहा who was who was there, आपने कहा there was a man. फिर हमने कहा where the son fell in, तो आपने कहा the son fell in bad company. What is father advise? Father advise him to leave bad company. What is the moral of the story? The moral of the story, avoid bad company. Who thought a plan? Father thought a plan. ठीक है बच्चों, आपका कॉम्प्रिहेंशन कंप्लीट होता है, आपको अच्छे से याद करना है। अब आप पेज नंबर 4 पे आइए। पेज नंबर 4 पे आपको बच्चों सेंटेंस दिए गए हैं 15, आपको ये कायदे से याद करने हैं, इसी में से आपको आएगा, ठीक है। आपको ये <clears throat> बहुत अच्छे से याद करना है। देखिए, कृपया मेरी सहायता करो, प्लीज़ हेल्प मी। काम की बात सुनो, कम टू द पॉइंट, शोर मत मचाओ, डोंट मेक अ नॉइज, फूल मत तोड़ो, डोंट प्लक द फ्लावर। इसी तरीके से आपको ये 15 पूरे याद करने हैं, ठीक है बच्चों। ओके, पेज नंबर 5 पे आइए। देखिए बच्चों, आपको हमने एक एप्लीकेशन दिया है नोट्स में, उसको आपको अच्छे से पढ़ना है, हम आपको पढ़ के बता रहे हैं। Write an application for an urgent piece of work, यानी कि जल्दी से कोई भी तुरंत काम के लिए आपको छुट्टी लेनी है तो आप कैसे लिखेंगे एप्लीकेशन। टू कॉमा लगाया, the principal success education centre Kanpur, यहाँ पर आपको फुल स्टॉप लगाना है। फिर सर, सर लिख के आपको कॉमा लगाना है, कॉमा, फिर उसके बाद हम लिखेंगे respectfully I beg to say that I have a urgent piece of work at home, so I can not attend the school, kindly grant me leave for 2 days only, thank you, your obediently. यहाँ पर अपना नाम लिखना है, क्लास लिखना है, डेट, ओके ठीक।
अब देखिए बच्चों, एक लेटर भी है। आपको क्या है कि write a letter of invitation. आपको जैसे कि किसी को इनवाइट करना है तो आप कैसे इनवाइट करेंगे। देखिए बच्चों, चाहे हम आपको एप्लीकेशन बताएं, लिखें आप चाहे कुछ भी लिखें, लेकिन आपको डेट वही लिखनी जिस दिन आप लिखेंगे, क्लास वही लिखा होगा, लिखना है आपको जो आपकी क्लास है, ठीक है। आपको ये नहीं देखना कि इसमें फोर्थ लिखा है, थर्ड लिखा है, क्या लिखा है, ठीक। चलिए देखिए लेटर में सबसे पहले यहाँ पे साइड में अपना एड्रेस लिखेंगे, ठीक है। एड्रेस लिखने के बाद डेट लिखेंगे नीचे, जो डेट उस दिन होगी। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करेंगे और अपने फ्रेंड का नाम लिखेंगे। डियर सुमित हमने लिखा है, you will be glad to know that my birthday falls on eight April that is tomorrow, please attend the function at P M, ठीक है। Thank you, yours truly friend. यहाँ पर आपके फ्रेंड का नाम होगा, लेकिन आपको यही लिखना है और इसी को अच्छे से याद करना है। ये आपको बता दिया कि डेट और नेम आपको क्लास अपने हिसाब से लिखना है, ओके। चलिए
इतनी देर से मैम जी की वीडियो ही।
उसे पता नहीं। हाँ, अब स्टूडेंट देखिए आप लोग, आपको हमने नोट्स में एक ऐसे भी दिया हुआ था, ऐसे ग्रेट लीडर, ठीक है। ग्रेट लीडर यानी में महात्मा गांधी पे बताएंगे आपको। ग्रेट लीडर मतलब महान नेता, ठीक है। आप महात्मा गांधी पे याद कर लीजिए। Mahatma Gandhi was a great leader. His name was Mohandas Karamchand Gandhi. He was born on October second eighteen sixty nine. He was very simple. People called him Bapu. He always helped the poor. He liked ahimsa and truth. He wanted peace. He made free to our country. He was shot dead on January 30, 1948. We can never forget him. आपको ये सारे नोट्स बहुत अच्छे से याद करने हैं बच्चों, यही आपकी एनुअल एग्जाम में आएगा और आपका एनुअल कोर्स पूरा ख़त्म होता है, ओके।